गाइस, एक और लेटेस्ट जॉब opportunity की अपडेट मैं आप सभी के लिए लेकर के आ चुकी हूँ। जी हाँ, एयरपोर्ट के लिए काफ़ी सारी वैकेंसी इस वक्त लेकर के आए हैं। ये जो वैकेंसी है ये ग्रेजुएट कैंडिडेट के लिए है और कुछ वैकेंसीज यहाँ पर 12th पास कैंडिडेट के लिए है। इसमें जो आपको काम करना है एक पर्टिकुलर एयरलाइंस के लिए करना है। यहाँ पर जो काम होने वाला है ये कस्टमर सर्विस की प्रोफाइल पर होने वाला है। सैलरी पैकेज आपको काफ़ी अच्छा दिया जा रहा है और साथ ही साथ आपको कुछ बेनिफिट्स जैसे कि छः महीने जब आपके कंप्लीट हो जाते हैं इस वैकेंसी में तो फ्री टिकट आपको आपके लिए और आपके पेरेंट्स के लिए मिलेगी। साथ ही साथ काम करते टाइम आपको एक टाइम की कैब मिलेगी। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको देने वाली हूँ पूरी जानकारी कि ये opportunity कौन सी लोकेशंस पर है, कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, 100% फ्री ऑफ कॉस्ट वैकेंसी है आप सभी के लिए और क्या आपको काम करना होगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगी पूरी जानकारी। लेकिन दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे कहना चाहूँगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर मैं आप सभी के लिए बहुत सारी लेटेस्ट जॉब opportunity की अपडेट लेकर के आती हूँ। और बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं हम आज की ये वीडियो। तो गाइस देखिए, जो भी मैं opportunity आप सभी के लिए लेकर के आती हूँ, आपको पता ही है वो कहाँ होती है। आपको गूगल पर टाइप करना होता है W W W dot jobnow247 dot in और एंटर प्रेस करना होता है। और जब आप एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए बहुत सारी opportunity आपके सामने जो है वो अलग-अलग कंपनी के ओपन अप होकर के आ जाएगी। गाइस, मैं आप सभी के लिए जॉब opportunity सर्च आउट कर रही थी कि कौन सी वैकेंसी मैं आप सभी को बताऊं, और इतने में ही रिक्रूटर का कॉल आ गया मेरे पास और वो बोलते हैं कि अभी हम indigo airlines के लिए हायर कर रहे हैं। तो ये जो opportunity है ना, ये आपको बता दूं ये indigo airlines में नहीं है, ये आईजीटी सोल्यूशन के लिए आई है। आईजीटी सोल्यूशन जो है वो बेसिकली एक दूसरी कंपनी है जो कि कस्टमर सर्विसिंग प्रोवाइड करता है indigo को, ठीक है। तो ये जो ओपनिंग है ये आईजीटी सॉल्यूशंस में है और एचआर ने मुझे बताया कि यहाँ पर अभी हम 100 प्लस वैकेंसीज लेकर के आए हैं, हमें 100 कैंडिडेट की रिक्वायरमेंट है। तो अगर आप हमें कुछ कैंडिडेट दे देंगे या फिर अगर आप अपनी चैनल पर वीडियो डाल देंगे तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा हेल्प होगी, हमें काफ़ी सारे बच्चे मिलेंगे और उनको नौकरी मिलेगी। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आप सभी को ये वैकेंसी बताऊँ और आप सभी लोग इसमें अप्लाई करें और अपने लिए एक नई नौकरी ढूंढें। तो यहाँ पर देखिए, ये जो opportunity है ये indigo airlines के लिए आई है। यहाँ पर आईजीटी सोल्यूशन जो है वो हायर कर रहा है। कंपनी का जो नाम है ये आईजीटी सोल्यूशन है। फुल टाइम जॉब opportunity है। आपको बता दूं फ्रेशर और एक्सपीरियंस दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। Eligibility क्राइटेरिया क्या है आगे चल करके मैं बताऊंगी, लेकिन यहाँ पर बोथ कैंडिडेट जो कि फ्रेशर हैं या फिर एक्सपीरियंस रखते हैं वो लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। गुड़गांव लोकेशन की ये वैकेंसी है। जी हाँ, गुड़गांव में ही ये कंपनी है और आपको ऑफिस में काम करना होगा, आपको एयरपोर्ट पे काम नहीं करना है, आपको ऑफिस में ही काम करना है, लेकिन एक एयरलाइंस के लिए काम करना है। सैलरी पैकेज की बात करूँ तो सत्रह हज़ार रुपये तक आपको सैलरी मिल जाएगी। अगर आप एक्सपीरियंस रखते हैं तो सत्रह हज़ार रुपये मिलेगी, अगर आप फ्रेशर हैं तो थोड़ी कम मिल सकती है, लगभग तेरह से पंद्रह हज़ार के बीच में मिलेगी अगर आप फ्रेशर हैं तो। बट अगर आप एक्सपीरियंस रखते हैं तो सत्रह से पच्चीस हज़ार रुपये तक भी यहाँ पर सैलरी जो है वो आपको मिल सकती है।
अब यहाँ पर आपको काम क्या करना है, यहाँ पर कस्टमर सपोर्ट एसोसिएट की प्रोफाइल पर काम करना है। कस्टमर सपोर्ट एसोसिएट यानी कि आपको जो भी लोग कॉल करेंगे एक पर्टिकुलर एयरलाइंस के से रिलेटेड, अगर उनकी कोई क्वायरीज है, अगर उनके कुछ डाउट है, उनके कोई क्वेश्चंस हैं, तो उस से रिलेटेड आपको सारे क्वेश्चंस का जवाब देना होगा, उनकी डाउट क्लियर करने होंगे, उनकी जितनी भी जो रिक्वेस्ट है वो आपको देखनी होंगी और साथ ही साथ उनकी क्वायरीज को रिजॉल्व करना होगा। तो यहाँ पर देखिए आपको handle inbound and outbound call for Indigo Airlines customer, जो indigo airlines के कस्टमर हैं उनके इनबाउंड और आउटबाउंड कॉल्स को आपको हैंडल करना होगा। साथ ही साथ फ्लाइट बुकिंग, कैंसिलेशन, रीशेड्यूलिंग और जो भी क्वायरीज है रिलेटेड टू द सर्विसेज उनमें आपको कस्टमर की मदद करनी होगी। Address customer concern and complaint with patience and efficiently, आपको कस्टमर की कंसर्न्स या कोई कंप्लेन है उनको पेशेंटली हैंडल करना होगा और इफेक्टिवली हैंडल करना होगा। Provide accurate information regarding Indigo Airlines policies, procedure and promotions. अगर किसी कस्टमर को टिकट कैंसिल करनी है या कुछ भी चीज़ है जिसमें indigo airlines के प्रोसीजर्स होते हैं, पॉलिसीज़ होती हैं, उसके बारे में भी आपको उनको प्रॉपर तरीके से जानकारी देनी होगी। इसके साथ साथ कस्टमर सेटिस्फेक्शन आपको उनको प्रोवाइड करना होगा। Maintain record of the customer interaction and follow up as required, यानी कि आपको जो कस्टमर्स है जो कॉल कर रहा है, कितने लोगों का आपके पास कॉल आया, आपकी उनसे क्या बातचीत हुई, क्या आपको अगली बार उनको कॉल करना है या नहीं। अभी काफ़ी बार ऐसा होता है कि कस्टमर ने आपसे कुछ चीज़ पूछी, अब आप किसी दूसरे डिपार्टमेंट से कनेक्ट करा रहे हैं, तब भी उसकी कोई क्वायरी सॉल्व नहीं हुई, तो आपको वो उनको दोबारा फॉलो अप करना होगा, उनको दोबारा कॉल अप करना होगा। तो आपको ये रिकॉर्ड भी ना मेंटेन करना है, उनका जो कस्टमर के साथ बातचीत हुई वो भी आपको प्रॉपर एक्सेल में मेंटेन करना है। तो बेसिकली यहाँ पर आपको ये सारे काम करने हैं, कस्टमर की क्वायरी सॉल्व करना है, उनसे बातचीत करना है, उनको सेटिस्फेक्शन देना है related to Indigo airline services. ठीक है, अब यहाँ पर देखिए क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं फटाफट से। अगर आप अंडर ग्रेजुएट हैं, फ्रेशर हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने ग्रेजुएशन की है किसी भी स्ट्रीम से तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल्स है ना इंग्लिश और हिंदी में, ये अच्छी होनी चाहिए। देखिए एयरलाइंस हो या कोई भी कंपनी हो, आजकल कम्युनिकेशन स्किल्स तो मस्ट है, तो आप उस पर काम करना अभी से चालू कर दीजिए। Strong problem solving abilities, ability to work efficiently in a fast paced high volume environment. आपको के पास प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी होनी चाहिए, साथ ही साथ आपको इफेक्टिवली हाई वॉल्यूम एनवायरनमेंट में काम करना होगा। Willingness to work in six days working week, देखिए यहाँ पर आपकी रोटेशनल शिफ्ट होएगी और दूसरी चीज़ यहाँ पर आपको सिक्स डेज जो है वो काम करना होगा।
अब सैलरी के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बताया, अगर आप फ्रेशर हैं तो आपको तेरह से पंद्रह हज़ार के बीच में आपको सैलरी मिलेगी, लेकिन अगर आप एक्सपीरियंस रखते हैं तो सत्रह से पच्चीस हज़ार रुपये तक मिलेगी। अब देखिए यहाँ पर मैंने सैलरी सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये इसलिए लिखी है क्योंकि बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं कि मैम आप सैलरी तो ज़्यादा बता देते हो लेकिन हमें कम मिलती है। तो देखिए जैसा आप इंटरव्यू देंगे, जैसा आपके पास एक्सपीरियंस होगा, जैसा आप एचआर को कन्विंस करेंगे, वैसे ही आपको सैलरी मिलेगी। मैंने यहाँ पर एवरेज सैलरी दी है ताकि बच्चे ये ना बोल पाए कि बहुत ही कम सैलरी है, और ये भी ना बोले कि मैम आपने जितनी बताई थी हमें उतनी नहीं मिल रही है। तो यहाँ पर मैंने एवरेज सैलरी बताई है फॉर ऑल ऑफ देम। इतनी आपको जो है यहाँ पर मिल ही जाएगी। अब टोटली आपके एक्सपीरियंस के ऊपर और आपके बात करने के तरीके पर, जब आप एचआर के सामने बात करेंगे, उन जब आपका इंटरव्यू होगा उसके ऊपर डिपेंड करता है। नो कैब फैसिलिटीज प्रोवाइडेड। देखिए अब इसमें भी एक चीज़ है, कुछ जगहों के लिए कैब फैसिलिटीज़ है, लेकिन जो आसपास के लोग हैं उनके लिए कैब फैसिलिटीज़ नहीं है। एचआर आपको जब इंटरव्यू होगा ये चीज़ बता देंगे, बट मोस्टली जो दूर से लोग आते हैं उनके लिए कैब फैसिलिटीज़ वन टाइम की है। पर्क्स आफ्टर सिक्स मंथ, जब आप सिक्स मंथ कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर फ्री टिकट मिलेगी। जो भी एम्प्लॉयज़ हैं और उनके पेरेंट्स हैं उनको indigo airlines की फ्री टिकट मिलेगी आफ्टर सिक्स मंथ। जब आप सिक्स मंथ कंप्लीट कर लेते हैं तब, ठीक है। अभी आपने ज्वाइन करा, अभी से आप सोचोगे कि हमें फ्लाइट की टिकट मिल जाए फ्री, ऐसा नहीं होगा। सिक्स मंथ के बाद आपको यहाँ पर ईयर में एक बार या दो बार यहाँ पर जो है फ्री टिकट मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर बेनिफिट्स भी काफ़ी अच्छे हैं और आपको पता ही है कि जो भी opportunity मैं लेकर के आती हूँ ये फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, कोई चार्जेस नहीं होते, कोई फीस नहीं होती है। तो सिंपली यहाँ पर देखिए आपको अप्लाई नाउ का बटन दिख रहा है। ये जो अप्लाई नाउ का बटन है आपको जब आप इसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये जो फॉर्म है वो ओपन अप होकर के आएगा। आपको इसको फिल करना है और ये जो डिटेल इन्फॉर्मेशन हैं ये सारी की सारी एचआर तक पहुंचेगी। अब मैंने यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर इसलिए नहीं दिया क्योंकि यहाँ पर नंबर ऑफ ओपनिंग हंड्रेड है, सौ से ज़्यादा ओपनिंग है, सौ डेढ़ सौ के आसपास ओपनिंग है। जब ये ओपनिंग बंद हो जाती है, बच्चे सेलेक्ट हो जाते हैं, एचआर को लोगों की ज़रूरत नहीं होती, तब भी उनको कॉल आता है और तब एचआर मुझसे बोलते हैं कि नंबर हमारा हटा दीजिए, हमारा नंबर तब डालिएगा जब हम दूसरी वैकेंसी लेकर के आएंगे। तो अब मैंने क्या करा है, मैंने फॉर्म दे दिया है, आप डायरेक्टली उनसे उनको जो है अपना रिज्यूमे सबमिट कर दीजिए। हंड्रेड वैकेंसीज जब फिल हो जाएंगी तब भी आपकी जो इन्फॉर्मेशन है उनको पहुंच जाएगी और जब वैकेंसी उनके पास आएगी तब वो आपको कोऑर्डिनेट कर लेंगे, तब वो आपको कॉल कर लेंगे। तो हंड्रेड वैकेंसीज है, सौ लोगों की इनको ज़रूरत है ही है। और उसके बाद अगर आप थोड़ा लेट हो जाते हैं तो आप इस फॉर्म को फिर भी भर दीजिए ताकि उस टाइम पर जो भी ओपनिंग रहेगी उसके लिए मैडम आपको कॉल कर लें। सो फ्रेंड्स, आई होप मैंने आपको पूरी जानकारी दी इस वैकेंसी के बारे में और ऐसी ही बहुत सारी जॉब मैं आप सभी के लिए लेकर के आने वाली हूँ, क्योंकि मैं रेगुलर बेसिस पर जो है लोगों को सही जानकारी देने की कोशिश करती हूँ और हमेशा इस चैनल पर कई सारी अपॉर्चुनिटीज़ लेकर के आती हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। फिर से मिलेंगे कल एक और बार नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you so much and bye bye.